हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो जब से आप लोगों के एग्जाम की डेट आई है, बहुत ज्यादा डरे हुए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स डरे हुए हैं कि भैया मैंने तो एक भी TECHNICIAN का टेस्ट नहीं लगा रखा, मैं क्या करूंगा, मेरा क्या होगा, ना मैंने TECHNICIAN की तैयारी की है अभी तक, मेरी ALP की भी सही से तैयारी नहीं है, जेई का एग्जाम भी है। आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 40 दिन का जो ये समय है ना, ये बहुत अच्छा खासा समय है। लोग दो दो तीन तीन महीने में पीसीएस का प्री क्लियर कर लेते हैं और फिर वो मेंस की तैयारी करते हैं। इसी तरीके से मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि एक बार आप अपना ALP का प्री क्लियर करिए, जो बहुत ही कम मार्क्स पे आप लोगों का क्लियर हो सकता है। गाइस अगर मैं यहां पे बात करूं बहुत अच्छे से, तो कट ऑफ आपकी बहुत ज्यादा नहीं गई थी, ना लास्ट टाइम गई थी ना इस बार जाएगी, क्योंकि कितने गुना बच्चा लिया जाना है, 15 से 20 गुना तक आप लोगों का बच्चा उठाया जाता है प्री के अंदर। कई बार 15 गुना लिखा होता है नोटिफिकेशन में, लेकिन 20 गुना ले लेते हैं। अब 15 गुना बच्चा, आप अगर 20,000 मोटी मोटी वैकेंसीज मान लो या 19,000 मान लो, तो 20,000 को मल्टीप्लाई कर लीजिए आप कितने से, 15 गुना से, तो आपको पता चल जाएगा कि कितना ज्यादा बच्चा इसके अंदर सेलेक्ट होने वाला है। और ठीक इसी तरीके से 1.5 लाख बच्चा सीबीटी 2 क्लियर करेगा, यानी साइको में जाएगा। अब आप सोचिए, आप इतने भी गए गुजरे नहीं है, टेंथ ट्वेल्थ इलेवेंथ कुछ तो किया होगा ना आप लोगों ने, और उसमें जो आपने साइंस पढ़ी है वही तो यहां पे सारी की सारी साइंस आने वाली है। सारी साइंस टेंथ लेवल की आएगी। क्या आप टेंथ से भी गिरे हुए हो? आपने बीटेक किस बात के लिए किया, फिर आपने आईटीआई किस लिए की? गाइज इसी चीज के लिए बता रहा हूं मैं आप लोगों को, बहुत ज्यादा आसान चीजें हैं। देखिए, अगर आप सारा खेल आपके माइंड का है, अगर आपने अपने माइंड को इस तरीके के इंस्ट्रक्शंस दे दिए कि आप कर लेंगे तो आप कर जाएंगे, और अगर आपने अपने माइंड को इस तरीके के इंस्ट्रक्शन दे दिए कि अरे अब नहीं हो पाएगा, अब तो हो गया काम, तो उसी तरीके से आप गिर जाएंगे। देखिए, लोग बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ सकते हैं। ये आप देखिए, यहां पे साइंस 20 मार्क्स की आ रही है। मैं आप लोगों को बताऊं, ये सारी की सारी साइंस नाइन्थ और टेंथ क्लास की एनसीईआरटी की है। अगर तुमने ढंग से 40 दिन पढ़ाई कर ली, चैप्टर ही कितने हैं? अरे 4 चैप्टर केमिस्ट्री के हैं नाइन्थ के अंदर, और फिर उसके बाद मोशन 4-5 चैप्टर आप लोगों के फिजिक्स के हैं, 9 चैप्टर ये और 9 चैप्टर उधर हैं। 18 चैप्टर अगर कंप्लीट कर लिए ना, तो इस 20 में से 15 नंबर आ जाएंगे आपके। सिर्फ 18 चैप्टर बता रहा हूं मैं, 18 चैप्टर कंप्लीट नहीं, 40 दिन में आपसे 18 चैप्टर कंप्लीट नहीं होंगे। एक दिन में एक घंटे का एक चैप्टर नहीं पढ़ा जाएगा क्या? अरे ये बहुत आसान चीजें हैं, आप बड़ी ही आसानी से निकाल सकते हो। साइंस कंप्लीट हो जाएगी। करंट जीके में आपको कुछ करना ही नहीं है, मार्किंग मैं प्रोवाइड कराऊंगा इस तरीके से। ये देखिए, हिंदी और इंग्लिश की मैं मार्किंग प्रोवाइड कराऊंगा, क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, क्या चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सारी की सारी मार्किंग आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी। ये तो बहुत बेहतरीन तरीके से आपका करंट अफेयर्स का और स्टैटिक जीके के मैं खुद नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, तो ये वाला डर भी निकल जाएगा। फिर रीजनिंग की बात करते हैं, तो रीजनिंग इतना इजी सब्जेक्ट है, इतना इजी सब्जेक्ट है कि कोई आदमी जो सिर्फ टेंथ या ट्वेल्थ किया हुआ है और उस बेसिक से भी करना शुरू कर दे वो समझ के, तब भी वो 1.5 महीने के अंदर इस रीजनिंग में 25 में से 15-20 नंबर तो बड़ी आसानी से ले आएगा। और ये जो नंबर है, अब इन्हें आप जोड़ लीजिए, 15 नंबर साइंस के, मैं कह रहा हूं 5 नंबर यहां पे ले लीजिएगा, 20 नंबर और 20 नंबर यहां पे 40 नंबर, और मैथ्स में अगर आप 10 नंबर भी ले आते हैं तो 50 नंबर का स्कोर हो रहा है। और ये 50 नंबर आपको 100% प्री क्लियर करा रहे हैं, कोई रोकने वाला नहीं है। प्री तो 100% क्लियर हो रहा है पचास बावन पे आप लोगों का, कोई भी कैटेगरी हो तब भी क्लियर कर लोगे आप। इसके बाद ठीक इसी के तरीके से थोड़ा सा TECHNICIAN डिफिकल्ट है, उसके बारे में मैं बताऊंगा, लेकिन उतना भी डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि सिर्फ आईटीआई वालों के साथ फाइट करना है, बाहर का कोई बंदा आने वाला नहीं है आप लोगों के साथ, आप ही लड़ने वाले हो, दुनिया का कोई आदमी और नहीं है, सिर्फ आईटीआई वाले हो। तो क्या आप इतने गए गुजरे हो कि आप तैयारी करने के बावजूद भी अपने आईटीआई वाले बच्चे को नहीं पछाड़ सकते? बाकी यहां पे डिप्लोमा बीटेक तो कोई भी नहीं है, तो आप अपनी वैकेंसी तो ले ही सकते हो। इसके बाद बात करते हैं जेई में, आठ गुना बच्चा, वो पंद्रह गुना बच्चा लिया जाना है। अगर आठ हजार वैकेंसी बात करके चलें तो एक लाख बीस हजार बच्चा सेलेक्ट होगा। क्या हम इतने गए गुजरे हो गए कि हमसे एक लाख बीस हजार लोगों में SELECTION नहीं लिया जा रहा? अरे group d के बच्चों से भी गए गुजरे हो गए क्या कि आपसे SELECTION नहीं लिया जा रहा है? गाइस मैं दिखाता हूं आप लोगों को कितने कितने गुना बच्चा सेलेक्ट होगा। वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है, मैंने यहां पर जोड़ी हुई है, बेहतरीन। ये देखिए जरा, यहां पे आप देखिए, अगर मान लेते हैं आपने प्री किसी भी तरीके से क्लियर कर लिया, ALP CBT one अट्ठारह हजार सात सौ निन्यानवे मल्टीप्लाई बाई पंद्रह, और बीस गुना भी हो सकते हैं ये। अगर बीस गुना हो गए तो सीधा सा मतलब आप समझ लीजिए फिर तो साढ़े तीन लाख से भी ऊपर बच्चा क्वालिफाई होगा। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, पंद्रह गुना पे निकला था, लेकिन बीस गुना बच्चे ले लिए थे और भी ज्यादा बच्चे ले लिए थे। तो वो रेलवे के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मिनिमम पंद्रह बच्चे लेंगे, ये उसमें भी लिखा हुआ है जो घट बढ़ सकते हैं। तो पंद्रह गुना बच्चे अगर इन्होंने लिए तो दो लाख इक्यासी हजार यानी कि दो लाख बयासी हजार बच्चे लिए जाएंगे। और क्या आप इतने बेकार हैं पढ़ने में? मैं कह रहा हूं आप अभी SELECTION लायक नहीं हो, मैं खुद कह रहा हूं कि आप SELECTION लायक नहीं हो, लेकिन क्या इतने भी बेकार हैं कि हम 40-45 दिन पढ़ाई करें और वो भी उन्हीं चीजों की जो एग्जाम में आने वाली हैं, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट पढ़ें, तो क्या हम इस दो लाख इक्यासी हजार के अंदर नहीं आ सकते? तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हो, हंड्रेड परसेंट आ सकते हो इस दो लाख इक्यासी हजार में। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपका अभी SELECTION श्योर हो गया है, SELECTION अभी श्योर नहीं होगा, अभी सिर्फ प्री में जगह बनाई है। अरे एक बार आपकी प्री में जगह बन गई, जिस दिन आप पेपर देके आओगे उस दिन से आप जी जान लगा के सीबीटी टू की तैयारी करना और आप देखना 90% सिलेबस तो सेम टू सेम है। अरे वही फिजिक्स वहां पे आ रही है, वहां तो बायो आ भी नहीं रही, वहां पे तो केमिस्ट्री आ भी नहीं रही, सिर्फ फिजिक्स वहां पे देखने को मिलेगी basic science and engineering drawing के अंदर। वही मैथ्स जो यहां पढ़ोगे वहां पे मिलेगा, वही रीजनिंग वहां पे मिलेगी। तो फिर उन चीजों को और बूस्ट करोगे तो और अच्छा स्कोर करोगे, और हो सकता है कि आप सीबीटी टू भी क्लियर करो, क्योंकि आठ गुना बच्चे लिए जाने हैं। और अब जब आप इसको उन्नीस हजार को आठ से गुणा करोगे, मैं तो सीधा बीस से कर देता हूं, तब भी डेढ़ लाख बच्चों में आना है। और बहुत अच्छी बात है, डेढ़ लाख में भी आप जगह बना लोगे जब आप पढ़ाई करोगे तो। बात रह जाती है साइको की। अब साइको तो जो आपका बहुत एक साल से पढ़ रहा है वो भी ऐसे तैयार करेगा, आप भी ऐसे तैयार करोगे, क्योंकि सब उसी टाइम पे पढ़ेंगे। आज तो कोई साइको पढ़ नहीं रहा है।
और साइको में टॉपर्स भी फेल हो जाते हैं। और जब मान लीजिए एक 80 नंबर वाला बच्चा फेल हो गया, 70 नंबर वाला फेल हो गया, तो फिर नीचे के जो स्टूडेंट्स हैं वो लोग, और 40% के आसपास बच्चा साइको में फेल हो जाता है। तो ALP का जो एग्जाम है बहुत ही ज्यादा अनप्रिडिक्टेबल वाली चीजें रहती हैं इसमें। बहुत बहुत टॉपर फेल हो जाते हैं, कोई मेडिकल में फेल हो जाता है, तो लास्ट टाइम पे आपके अगर कम मार्क्स भी थे तब भी आप SELECTION तक पहुंच सकते हैं। लेकिन आपको जी जान लगा के तैयारी करनी होगी और तैयारी हम लोग करा रहे हैं आज रात से ही। आज रात से आप लोगों की टारगेट क्लासेस आ रही हैं, जी जान लगा के जुट जाइए, SELECTION आपका 100% होगा अगर आपने जी जान लगा के तैयारी कर ली तो, सिर्फ इन 45 दिन। लेकिन आपको बर्बाद करना है तो आप करिए। और आगे भी वैकेंसी आ रही है तो आपको लगता है कि आगे निकाल लोगे, इसमें नहीं करना मैं आगे निकाल लूंगा, तू अभी नहीं कर पाएगा तो आगे भी नहीं कर पाएगा, ये समझ लेना। क्यों? क्योंकि जब आपको मेहनत करनी ही नहीं आएगी फिर तो आप टाल मटोली करते रहोगे, अगला भी एग्जाम आ जाएगा फिर भी रोते ही रहोगे। इसलिए अभी मेरे अकॉर्डिंग मेहनत करनी चाहिए। बात कर लेते हैं rrb je का 15 गुना 1,20,000 बच्चा लगभग आप लोगों का यहाँ पे सेलेक्ट होगा, तो इसमें भी आप बड़ी आसानी से कर सकते हो क्योंकि सिलेबस सेम टू सेम है। चौदह हजार दो सौ अट्ठानवे बच्चे, यानी कि लगभग चौदह पंद्रह हजार बच्चा सेलेक्ट होगा और सिर्फ आईटीआई वाले बच्चे हैं। 70 मार्क्स के करीब, आप 70-75 का आंकड़ा लेके चलिए कम से कम, आप बड़े आराम से SELECTION ले सकते हैं। 40 नंबर की तो सिर्फ साइंस ही साइंस आ रही है। और गाइज ये जो आप लोगों की, अभी मैं और बाकी चीजें समझा रहा हूं आपको बेहतरीन तरीके से, ये जो आप लोगों का जो क्रैश कोर्स लॉन्च हुआ है, जो आज रात से इसकी टारगेट क्लासेस चलेंगी, जाके देख लेना, नीचे भी लिंक दे रहा हूं मैं। VIP guru ji ऑफिशियल एप्लीकेशन पे जाइए, डाउनलोड कर लीजिए, फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट भी अगर आप टारगेट्स फॉलो करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, यूट्यूब पे भी चलेंगे। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं 200-300 रुपए की औकात की वैल्यू मत रखिए। एक प्राइमरी का बच्चा भी 700 रुपए फीस भर रहा है अपनी। और अगर हम अपने करियर के लिए इतना ही सीरियस नहीं है, हम अपना 20,000 रुपए का मोबाइल चला सकते हैं, हम अपने मोबाइल में हर महीने सात सौ, हर 3 महीने में 799 का रिचार्ज करवा सकते हैं, लेकिन हम अपनी पढ़ाई पे खर्चा नहीं करना चाहते। इससे बड़ी शर्म की बात हम लोगों के लिए क्या होगी कि हम अपनी पढ़ाई को प्रायोरिटी नहीं रख रहे हैं, बाकी दुनिया की हर चीज को प्रायोरिटी रख रहे हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, जिन्होंने इस चीज को प्रायोरिटी दी है, कोर्स को नहीं कह रहा हूं, जिन्होंने अपनी पढ़ाई को प्रायोरिटी दी है उन लोगों के आगे सबने प्रायोरिटी दी है। लेकिन जिनको आप अभी प्रायोरिटी दे रहे हो, चाहे वो आपकी गर्लफ्रेंड हो, चाहे दुनिया हो, कोई भी हो, वो सारे के सारे छोड़ जाएंगे अगर आपका खुद का कुछ नहीं होगा तो, आप खुद कुछ नहीं कर रहे होगे तो। तो गाइज ये कोर्स है, इसके अंदर सारी की सारी टेस्ट सीरीज लास्ट टाइम है, इसलिए वो सारी टेस्ट सीरीज हमने इसके अंदर डाल दी है फ्री ऑफ कॉस्ट। आप अपने कोर्स के अंदर एनरोल करिए, सारे के सारे नोट्स भी हम देंगे। आप तो सिर्फ जो टारगेट दिया जाएगा, इस तरीके से हम कुछ टारगेट देते हैं। देखिए मैं दिखा देता हूं, वैसे दिखाना नहीं चाहिए, शाम को आ रहा है टारगेट, ये देखिए यहां पे ये ALP की कट ऑफ भी दिखा देता हूं। चलो कट ऑफ भी आ गई तो कट ऑफ देख लीजिए कितनी कट ऑफ रही थी, ये देख लीजिए इतनी कम कट ऑफ। क्या 30 नंबर नहीं लेके आ सकते हो तुम? क्या 30 नंबर नहीं लेके आ सकते हो? 40 नंबर नहीं लेके आ सकते हो? बताओ क्या इतने, इतने हम गए गुजरे हो गए कि हमारे इतने मार्क्स नहीं लेके आ सकते हैं? एससी वाला 31 नंबर पे SELECTION हो रहा है, एससी का 36 पे SELECTION हो रहा है, 30 पे हो रहा है।
इस तरीके से कट ऑफ गई थी, जो बहुत ही कम कट ऑफ थी। तो ALP सीबीटी वन निकालना तो बच्चों का खेल है। अगर आपने शिद्दत के साथ मेहनत कर ली तो मैं गारंटी दे रहा हूं, सिर्फ पंद्रह टारगेट, बीस टारगेट होते हैं वैसे, लेकिन इन बीस टारगेट को मैंने पंद्रह टारगेट में कन्वर्ट कर रहा हूं, और इन पंद्रह टारगेट में से आपने दस टारगेट भी अच्छे से कर लिए ना तो प्री हंड्रेड परसेंट निकल रहा है, किसी का बाप नहीं रोक रहा है। हर टारगेट की जो वैल्यू है कम से कम चार से पांच मार्क्स की हमेशा रहेगी, बल्कि ज्यादा की ही रहेगी। ये टारगेट आज रात आप लोगों का आ जाएगा, टारगेट डे वन। उसमें कुछ चीजें हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, फिलहाल मैं दिखाना नहीं चाहता क्योंकि शाम को ही देखना, यहाँ पे फिर रिवील हो जाएगा, फिर उसमें कोई सस्पेंस नहीं रह जाता है। तो टारगेट आपको अचीव करना होगा बेहतरीन तरीके से। तो अगर अभी भी आप सोच रहे हो तो आप जिंदगी भर सोचते ही रह जाएं, ऐसा ना हो कि कभी सोचने के चक्कर में पूरी लाइफ बर्बाद हो जाए। ये 45 दिन नहीं है, ये हमारी लाइफ को चेंज करने के लिए एक पाथ है जिन जिससे हम इन 45 दिन के अंदर अपनी पूरी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। SELECTION के बाद, मैंने कल भी कहा था, SELECTION के बाद इंसान का एक दूसरा जन्म होता है। SELECTION के बाद आपको हर चीज एक अलग, हर कोई अलग नजरिए से देखता है और आपको भी चीजें अलग नजरिए से दिखना शुरू हो जाती हैं। गाइस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इन सब चीजों पे हम लोग काम करेंगे। मार्क्स कैसे इंप्रूव करना है, बेस्ट रिवीजन कैसे करना है, लिमिटेड कंटेंट, फालतू कंटेंट नहीं, लिमिटेड, जो आप गलतियां करते हो सिली मिस्टेक्स, उससे कैसे बचना है, एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच कैसे रखनी है, टाइम को कैसे मैनेज करना है, कम पढ़कर ज्यादा स्कोर कैसे करना है, इन सारी चीजों पे हम लोग बात करेंगे। अभी मैं इस पे देने वाला हूं वीडियोस, वहां इधर उधर भटकने और टाइम वेस्ट करने से बच जाओगे। क्या पढ़ना है, किससे पढ़ना है, ये सारी बातें आपको पता चल जाएंगी। नोट्स, बुक, सब कुछ, ये सारी की सारी टेंशन हमारी है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको तो सिर्फ यहां पे ज्वाइन होना है, बाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है। क्या क्या टेस्ट, सारे एनसीईआरटी के, और वो एनसीईआरटी और करंट अफेयर्स की मार्किंग, देखिए एनसीईआरटी भी मैं मार्क करके देता हूं, ऐसा मत समझ लेना, एनसीईआरटी को भी मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में मार्क करके देता हूं कि जो चीज इंपॉर्टेंट है। ये देख सकते हैं आप यहां पूरी जो भी चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं उसको मैं मार्क करके देता हूं यहां, जिससे कि बच्चा सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजों को पढ़ पाए। और देखिए 18 चैप्टर्स हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के, और बायो में तो जितना हो सके उतना कर लेना, ना हो तो मत करना, क्योंकि सीबीटी टू में तो बायो है ही नहीं। अगर आपने सिर्फ फिजिक्स और केमिस्ट्री को भी ढंग से कर लिया तो किसी का बाप आपका SELECTION नहीं रोक रहा है, ये बात समझ लीजिएगा। बेहतरीन तरीके से आप लोगों का सिलेबस निपट जाएगा।
इतनी सारी टेस्ट सीरीज आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जा रही है। एनसीईआरटी की test series, previous year test series, target based test series, practice sets maths के, रीजनिंग के, साइंस के, स्टैटिक जीके के, और भी full test TCS latest pattern पे हम आधारित सारे के सारे टेस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं। और ना सिर्फ ALP के एग्जाम को देख रहे हैं, बल्कि ALP, technician, जेई तीनों एग्जाम्स को फोकस कर रहे हैं। और साथ साथ लेटेस्ट पैटर्न जो सीजीएल अभी करा रहा है, आप सोच रहे होंगे सीजीएल की बात क्यों कर रहे हो, टीसीएस कई बार क्या करती है, अपने जो अभी लेटेस्ट में हाल ही में एग्जाम करा रही है उसमें से कुछ चीजें उठा उठा के रखना शुरू कर देती है। तो हमें उस पैटर्न को देखेंगे, अगर कुछ नया दिखेगा कि हाँ भाई ये वाला पैटर्न नया रीजनिंग में इंट्रोड्यूस हुआ है, तो उस पैटर्न को आपके क्वेश्चंस में, आपके टेस्ट में डलवाएंगे, जो कोई नहीं कर रहा है। ये सारी की सारी चीजें हम लोग आपके साथ कराने वाले हैं, क्योंकि टीसीएस ने पहले भी ऐसे ही किया है कि ntpc के क्वेश्चंस उठा के group d में डाल दिए और अपने सीजीएल के क्वेश्चंस ntpc में डाल दिए। इस तरीके की चीजें देखने को मिलती हैं। अगर सिर्फ टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो तो एक सौ निन्यानवे रुपए में अभी है, जो तीन सौ निन्यानवे की थी वो अभी आपको एक सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगी। ये सिर्फ जो ऑफर है आप लोगों का परसों तक वैलिड है। अभी आप दो सौ निन्यानवे में ले सकते हैं अगर लेना चाहें तो, अगर नहीं है मन तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पूरी जिंदगी सोचते ही रहिएगा। बाकी अगर कोई पुराना स्टूडेंट है हमारा तो वो जीएसपी फिफ्टी यूज करेगा तो उसको क्या मिल जाएगा, पचास रुपए का ऑफ मिल जाएगा, उसको कुल दो सौ उनचास रुपए में ये मिल जाएगा। अरे एक शर्ट की कीमत भी तीन सौ रुपए होती है, साढ़े तीन सौ रुपए होती है, वैसे तो बहुत ज्यादा होती है, लेकिन एक मिनिमम भी बता रहा हूं मैं, तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपए की तो एक शर्ट ही होती है। और अगर आप इतनी भी मेहनत नहीं कर सकते ना, रो रहे हैं लोग, बहुत सारे लड़के रो रहे हैं कि भैया मेरा क्या, मैं तो, मैं तो ले नहीं सकता। मत कर भाई, मैं खुद बता रहा हूं, मैंने फोर्टीन डेज, चौदह दिन फैक्ट्री में जाके मजदूरी की थी, चौदह दिन, और वहां से मुझे मिले थे बयालीस सौ रुपए, तीन सौ रुपए उस टाइम पे दिहाड़ी थी, और वो बयालीस सौ रुपए मेरे SELECTION के लिए बहुत ज्यादा कारगर साबित हुए थे। मैं, क्योंकि घर वाले रोटी तो खिला ही रहे थे, रोटी खाने को तो मना नहीं था, क्योंकि अभी उतनी उम्र नहीं हुई थी, नहीं तो रोटी को भी ताने मिलना शुरू हो जाते हैं। गाइज उसके बाद मैंने जितनी भी किताबें उताबें लेनी थी इनसे मांगने की जरूरत नहीं पड़ी, और मैंने वो अपनी किताबें उताबें ली, जो मुझे टेस्ट सीरीज लेनी थी वो ली, और मैं आज उन पंद्रह चौदह दिनों में जो मैंने मेहनत की थी उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूं। और आपसे भी कह रहा हूं, ये दो सौ निन्यानवे रुपए की इतनी औकात नहीं है, पड़ रही है घर में, जिंदगी भर पड़ रही है। अरे अगर इतना ही गम दिख रहा है, अगर इतनी ही ज्यादा फीस दिख रही है, एक दिन जाओ दिहाड़ी कर लो, तीन सौ रुपए दिहाड़ी भी कर लोगे ना, तब भी आके पढ़ लोगे। सिर्फ एक ही दिन तो दिहाड़ी में बर्बाद होगा, उसके बाद तो पूरी पैंतालीस दिन चालीस दिन पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन नहीं करना आपको कुछ नहीं है। अगर तुम अपनी SELECTION के लिए एक दिन दिहाड़ी नहीं कर सकते, अरे देखो ट्वेल्थ फेल मूवी ने नहीं देखा, बंदा चक्की पे काम कर रहा है, कभी कुछ कर रहा है, तो आपसे नहीं होता, लेकिन आपका मन होगा पढ़ने का तब होगा ना। पैसे की कमी थोड़ी है आपके पास, आप रिचार्ज करा रहे हैं हर बार, सात सौ निन्यानवे रुपए का रिचार्ज हो रहा है आपका, मोबाइल चला रहे हो आप बीस बीस हजार के, अभी दो साल बाद फिर बदल दोगे मोबाइल। पैसे की कमी नहीं है, नीयत की कमी है। पढ़ाई में आपको पैसा लगाना नहीं आता है, कहां इन्वेस्ट करना है हमेशा ध्यान रखना। जिस इंसान ने पढ़ाई पे पैसा इन्वेस्ट किया है और जिस इंसान को पढ़ाई की वैल्यू समझ आ गई है, वो इंसान आपने देखा गरीब से गरीब आदमी अपनी जमीन बेच बेच के अपने बच्चों को आईएएस की तैयारी करा रहे हैं, वो आपको लगता है पागल है। और मैं देखता हूं जमींदार लोग अपने बच्चों से खेतों में काम करा रहे हैं, लेकिन वो खेतों में ही काम करते रह गए बच्चे, लेकिन वो गरीब का बच्चा कहां पहुंच गया है। इस तरीके की सिचुएशन से यह है सिर्फ मेंटलिटी। अगर आपका अभी भी दिमाग नहीं खुला है तो आप ऐसे ही रोते रहिए पूरी जिंदगी, और रोना तो है ही आपको। ये सारी की सारी चीजें प्रोवाइड करा रहे हैं, आज रात से ही चीजें स्टार्ट हो रही हैं। और मैं बार बार बता दूं, अगर आप एक बार पीछे रह गए, देखिए साथ चलने का जो मजा है ना, वो आपके अंदर जुनून भरता रहेगा कि आज ये करना है, ये करना है। मेरे मैसेजेस भी आपको काम करेंगे क्योंकि वो इंस्टेंट होंगे। लेकिन अगर आप लेट हो गए चीजों को ज्वाइन करने में, फिर आप लोगों को बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी और फिर आप साथ नहीं पकड़ पाओगे। और आपने लेट से ज्वाइन कर भी लिया, फिर वही वाली चीज हो जाएगी कि दो टारगेट्स फॉलो करोगे, तीन टारगेट्स फॉलो करोगे और फिर आपका मन हो जाएगा क्योंकि आप साथ नहीं चल रहे हो। साथ तो मैं मोटिवेट करता चलता हूं पूरी तरीके से। तो गाइज ये आप लोगों के चीजें हैं। SELECTION लेना आसान है, बार बार बता रहा हूं। तीन लाख के करीब दो लाख बयासी हजार बच्चा सेलेक्ट हो रहा है, और अगर बीस गुना हुआ तो साढ़े तीन लाख, और साढ़े तीन लाख में आना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, जो पंद्रह टारगेट, सिर्फ पंद्रह टारगेट्स आप अचीव कर लीजिए और उसमें से दस टारगेट भी आपके अच्छे से हो गए ना, तो आपका SELECTION श्योर है। आज रात पहला टारगेट आ रहा है, उस टारगेट को आपको अचीव करना है। कंटेंट मैं प्रोवाइड कराऊंगा, नोट्स मैं प्रोवाइड कराऊंगा, उसकी टेस्ट सीरीज मैं प्रोवाइड कराऊंगा। आप सिर्फ जेन्युइन तरीके से अपनी तैयारी करते रहिए। I hope कि आप लोगों को बात समझ आई होगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर। अगर इस चैनल पे नए हो तो अभी भी कह रहा हूं, जिंदगी बन जाएगी अगर आपने सही तरीकों को फॉलो कर लिया तो। इस टाइम पे गाइडेंस की बहुत ज्यादा नीड है, गाइडेंस की वैल्यू करो और अपनी पढ़ाई को चार चांद लगाओ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो थोड़ी सी भी, और अगर आपको पढ़ाई की थोड़ी वैल्यू करनी आती हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।